तो फ्रेंड्स, कल मैं अपना वीडियो शूट करने की तैयारी कर रही थी और अचानक से मेरे पास एक फ़ोन आता है कि हमारे एक रिलेटिव हैं, वो हमारे यहाँ आ रहे हैं और वो सिर्फ 30 मिनट में पहुँचने वाले हैं और उनके लिए मुझे खाना बनाना है। और सबसे बड़ी बात ये थी कि मुझे बिना प्याज लहसुन का खाना बनाना था। और फिर फटाफट मैंने खाने की तैयारी शुरू कर दी। तो उसके लिए मैंने सबसे पहले ले ली रहर की दाल, उसमें डाल दी छिलके वाली मूंग की दाल और थोड़ी सी चने की दाल। तो यहाँ पे मैंने तीन तरह की दाल ली है और इसे पानी डाल के अच्छी तरह से धो लिया। फिर इसके बाद इसमें डाल दिया पानी। पानी आप दाल के हिसाब से डालें। फिर इसमें डाल दिया आधा चम्मच शुद्ध घी। दाल बनाते समय घी डालते हैं तो इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। फिर इसमें डाल दिया एक हरी मिर्च और एक टमाटर। फिर इसमें डाल देंगे नमक। नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे और थोड़ी सी हींग भी डालेंगे। फिर आधा चम्मच हल्दी डाल देंगे और फिर सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद मैंने कुकर का ढक्कन लगा के और इसे गैस पे चढ़ा दिया पकने के लिए। और जब तक ये दाल पक रही थी तब तक मैंने और तैयारी कर ली। तो अब इतना टाइम तो था नहीं कि कोई सब्ज़ी बनाई जाए, क्योंकि अगर और कोई सब्ज़ी बनाते हैं तो उसमें टाइम बहुत ज़्यादा लग जाता है। तो यहाँ पे मैंने मखाने की सब्ज़ी बनाई और उसके लिए मैंने मखाना ले लिया और लिया एक पैन में देसी घी और मखाना को रोस्ट कर लिया। मखाने की सब्ज़ी बहुत फटाफट बन जाती है और बहुत टेस्टी भी लगती है। और जब मखाना कुरकुरा हो जाएगा तो उसे हम निकाल लेंगे। फिर यहाँ पे ले लिया दो टमाटर और उसे इस तरह से बारीक बारीक काट लिया। और मखाने की सब्ज़ी के लिए सबसे पहले पैन को गैस पे चढ़ाएंगे और उसमें डाल देंगे तेल। फिर जब तेल गर्म हो जाएगा तो उसमें डालेंगे जीरा और फिर उसके बाद जो टमाटर काट के रखा है वो उसमें डाल देंगे। फिर डालेंगे दो हरी मिर्च और तीन से चार अदरक के टुकड़े। फिर यहाँ पे हम लगभग सात से आठ काजू डाल देंगे। इससे ग्रेवी गाढ़ी हो जाती है और क्योंकि हम इसमें प्याज नहीं डाल रहे हैं इसलिए यहाँ पे हम काजू डाल देंगे। और इसे हमें पूरी तरह से पकाना नहीं है, ये जब आधा पक जाएगा तो हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। फिर हम लेंगे ग्राइंडिंग जार और इसे हमें पूरी तरह से ठंडा करके ग्राइंड कर लेना है। और हमें इस बात का ध्यान रखना है कि ये गर्म बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। जब पूरी तरह से ठंडा हो जाए तभी आप इसको पीसें। और इसको हमें इस एकदम बारीक पीस लेना है। पीसते समय आपको ध्यान रखना है कि ये दरदरा या मोटा नहीं होना चाहिए, क्योंकि एकदम बारीक पीसेगा तो इसकी ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनेगी। और ये देखिए एकदम इस तरह से हम इसे पीस लेंगे। उसके बाद हम लेंगे सेम पैन और उसमें हम डाल देंगे दो चम्मच तेल। और अब हम कुछ खड़े गरम मसाले लेंगे। तो यहाँ पे लिया है जावित्री, दालचीनी, लौंग और हरी इलायची। फिर हम तेल में डाल देंगे एक चम्मच जीरा और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हींग। फिर ये खड़े गरम मसाले डाल देंगे और इसमें हम तेज़पत्ता भी डालेंगे और फिर इसे हम लो फ्लेम पे पका लेंगे। और अब जो हमने पेस्ट बना के रखा था वो इसमें डालेंगे। और फ्रेंड्स, गैस की फ्लेम को लो पे ही रखेंगे। आप कोई भी सब्ज़ी बनाते हैं तो आप मसालों को लो फ्लेम पे ही भुनें, नहीं तो मसालों का टेस्ट ख़राब हो जाता है और फिर सब्ज़ी अच्छी भी नहीं लगती खाने में।
और ये देखिए, ये तेल छोड़ने लग गया है तो ये पक चुका है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो यहाँ पे मैंने लिया है धनिया का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा सब्जी मसाला डालेंगे। और फिर हम इन मसालों को भी अच्छी तरह से भून लेंगे। मसाले अच्छी तरह से भुने हैं या नहीं, इसकी पहचान ये है कि जब भी आप इनको भूनते हैं तो ये तेल छोड़ने लग जाते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। तो पानी मैंने वो ग्राइंडिंग जार में जो पेस्ट बनाया था उसमें डाल के और उसी का पानी डाल दिया है। और फिर हम डाल देंगे नमक। तो नमक स्वाद के अनुसार डालें और ये सारी सब्ज़ी आपको लो फ्लेम पे ही पकानी है। फिर हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच दूध की मलाई। तो ये घर की फ्रेश मलाई है, ये हम इसमें डालेंगे। अगर आप चाहें तो आप फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अमचूर पाउडर और हम थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डालेंगे। कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और इसे हम मिला देंगे। इसके बाद जो मखाने हमने पहले रोस्ट करके रखे थे वो हम इसमें डाल देंगे। और मखाने डालने के बाद हमें सिर्फ पाँच मिनट के लिए इसे पकाना है, बहुत ज़्यादा हमें नहीं पकाना है। तो हम यहाँ पे गैस की फ्लेम को लो पे ही रखेंगे और इसे ढक करके पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। और पाँच मिनट बाद आप देखेंगे कि आपकी सब्ज़ी बनकर एकदम तैयार हो जाएगी। तो अब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया, क्योंकि धनिया के बिना तो सब्ज़ी अधूरी है। और ये देखिए इस तरह से हमारी मखाने की सब्ज़ी बनकर तैयार है और वो भी बिना प्याज लहसुन के। और इतनी देर में हमारी दाल जो है वो भी पककर तैयार हो चुकी है। तो हम दाल देख लेते हैं और ये देखिए ये दाल हमारी एकदम गाढ़ी और एकदम बढ़िया बनी है। तो अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो तड़का लगाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे ले लेंगे दो चम्मच देसी घी और उसके बाद हम उसमें डाल देंगे जीरा, फिर हम डाल देंगे राई और इसमें हींग भी डालेंगे। फिर हम डालेंगे धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला। फिर हम इसमें करी पत्ता भी डाल देंगे और इस तरह से हमारा ये तड़का बनकर तैयार है। तो अब हम दाल में तड़का लगाएंगे और इस तरह से हमारी ये बिना प्याज लहसुन वाली तड़का वाली दाल बनकर तैयार है। और ये देखिए कितनी टेस्टी लग रही है। तो फ्रेंड्स आप बिना प्याज लहसुन के भी बहुत ही अच्छा खाना घर पे बना सकते हैं और वो भी बिना किसी झंझट के। और फ्रेंड्स इसके बाद हम सैलड काट लेंगे, क्योंकि सैलड के बिना तो थाली एकदम अधूरी सी लगती है। तो अगर जल्दी सैलड काटना हो तो आप इस तरह से काट सकते हैं, बहुत ही फटाफट से हो जाता है। अब हम लेंगे एक बर्तन में आटा। यहाँ पे मैंने एक कप गेहूं का आटा लिया है और आधा कप इसमें बेसन डालेंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच ऑयल और फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका डो तैयार करेंगे। और आज हम रोटी जो है वो थोड़े अलग तरीके से बनाएंगे और इस तरह से आप बनाएंगे ना तो आप जिसको भी खिलाएंगे उसे बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। नॉर्मल रोटी तो सभी बनाते हैं, एक बार आप इस तरह से रोटी बनाकर ट्राई करिए, आपको भी खाने में अच्छी लगेगी और आप जिसे खिलाएंगे उसे भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो अब हम यहाँ पे ले लेते हैं लोई और थोड़ा सा सूखा आटा डाल के हम रोटी को बेल लेते हैं। और जब भी रोटी बेलते हैं तो इसे हल्के हाथों से बेलिए तो हमारी रोटी बहुत ही अच्छी बनेगी।
और रोटी बनाने के लिए तवा हम पहले ही गैस पे चढ़ा देंगे और यहाँ पे मैंने तवे पर डाल दिया है थोड़ा सा पानी और फिर डाल देंगे रोटी। पानी डालने से रोटी जो है वो तवे में अच्छी तरह से चिपक जाएगी। तो यहाँ पे हम सीधे गैस पे रोटी को नहीं सेकेंगे, हम पहले रोटी को चिपका लेंगे तवे में और फिर तवा को ऐसे उठा के और उल्टा करके हम सेकेंगे और गैस की फ्लेम को लो पे रखेंगे ताकि रोटी जो है वो जले नहीं और धीमी आंच पे रोटी अच्छी तरह से सिक जाए। और ये देखिए, ये हमारी रोटी जो है वो बनकर तैयार है। तो अब हम इसमें घी या बटर लगा देंगे। तो एक बार आप ये रोटी घर पर ज़रूर ट्राई करिए, आपको भी पसंद आएगी और आप जिसको बना के खिलाएंगे उसे भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो अब इसके बाद हम अपनी थाली लगा लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें रख देंगे दाल, उसके बाद हम इसमें रखेंगे सब्जी और साथ में हम इसके रख देंगे दही। तो अगर आप चाहें तो आप रायता भी बना सकते हैं, किसी भी चीज़ का रायता बनाइए, खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। और दही में हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, लाल मिर्च का पाउडर और जीरा पाउडर। और इसके साथ में अब हम रख देंगे अचार और साथ में रखेंगे पापड़। तो लोगों को अचार और पापड़ भी ज़्यादा पसंद आते हैं, तो आप थाली में ये दोनों चीज़ें ज़रूर रखें। अब इसके बाद हम रख देंगे सलाद। तो यहाँ पे मैंने सलाद में काटा है खीरा और गाजर। अगर आप चाहें तो आपके पास और चीज़ें हैं तो वो भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम रखेंगे रोटी। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी बिना प्याज लहसुन वाली थाली बनकर तैयार है। तो जब भी अचानक आपके घर पे गेस्ट आ जाए या ऐसे भी अगर आपको बिना प्याज लहसुन के खाना बनाना है तो आप इस तरह से खाना बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। बिना प्याज लहसुन के भी खाना बहुत अच्छा बनता है। आप इसे घर पे एक बार ज़रूर ट्राई करिए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Take care.